Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही लाजवाब होने वाला है। देखिए, हम जितने भी प्रश्न कराते हैं सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट होते हैं, ऐसा कोई प्रश्न नहीं होता जो परीक्षा के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सही ना हो। आप हमारे वीडियोस को देखते हैं, बहुत पसंद भी करते हैं दोस्तों, उसी आधार पे मैं प्रश्न लेकर के आता हूं। जो प्रश्न परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं वही लेकर के आता हूं, तो पूरा वीडियो देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, यहाँ पर कह रहा है पच्चीस सौ रुपये का पाँच परसेंट वार्षिक दर से दो वर्ष का साधारण ब्याज क्या होगा। अब देखिए, आपको मैं यही प्रश्न तीन तरीके से बता सकता हूं, दो तरीके से और एक बार में खत्म। देखिए, सबसे पहला तरीका क्या है, जो आपका फॉर्मूला है किताब वाला, एस आई बराबर पी आर टी बट्टा सौ। ये दोस्तों फॉर्मूला है जो किताब में लिखा होता है साधारण ब्याज निकालने का। ठीक है, प्रश्न आपका साधारण ब्याज का है, तो सिंपल इंटरेस्ट आपको निकालना है। प्रिंसिपल दे रखा है पच्चीस सौ रुपये का, इंटू रेट दे रखा है पाँच परसेंट का, टाइम दे रखा है दो वर्ष का, बट्टे में कितना सौ। ठीक है, अब देखिए दो जीरो से आपके यहाँ पर सीधे सीधे ये दो जीरो कट जाएंगे। पच्चीस का मल्टीप्लाई दो से होगा कितना हो जाएगा पचास, और पचास का मल्टीप्लाई होगा पचास से तो कितना हो जाएगा पाँच पच्चे पच्चीस और एक जीरो दो सौ पचास रुपये। तो साधारण ब्याज कितना निकल के आया, दो सौ पचास निकल के आ गया। ये आपका आंसर आ गया। भाई आपको करना क्या है, पच्चीस गुने पाँच गुने दो ही तो करना है। तो पहले मैंने पच्चीस और दो का गुना कर लिया, पचास आ गया। अब पचास का गुना पाँच से करूंगा दो सौ पचास आ गया, बी ऑप्शन सही हो गया। ये तो किताब वाला फॉर्मूला हो गया। अब देखिए हम आपको क्या सिखाते हैं, जादुई ट्रिक, जिसमें फॉर्मूला इस्तेमाल ना करना पड़े और आपका आंसर भी आ जाए। देखिए कैसे, मैं आपको बताऊं कि पच्चीस सौ रुपये का, भाई पच्चीस सौ रुपये पर रेट कितना लग रहा है, पाँच परसेंट ब्याज मिलेगी। तो पच्चीस सौ का पाँच परसेंट निकाल लो, एक साल का ब्याज है पाँच परसेंट याद रखना है, एक साल में पाँच मिल रहा है। तो पच्चीस सौ का सीधा सीधा पाँच परसेंट निकालो, परसेंट का मतलब बटे में सौ, दो जीरो से दो जीरो कट जाएंगे, पच्चीस का मतलब पाँच से करूंगा ये होगा एक सौ पच्चीस। तो देखिए ये जो पाँच परसेंट रेट है एक साल का ही तो है, तो इसका मतलब एक साल का ब्याज हमारा एक सौ पच्चीस हो गया। अब साधारण ब्याज प्रत्येक वर्ष के लिए समान रहता है, भाई एक वर्ष में एक सौ पच्चीस है तो दूसरे वर्ष में भी एक सौ पच्चीस हो जाएगा, तो दोनों वर्ष का आप जोड़ देंगे कितना हो जाएगा, दो सौ पचास नहीं हो जाएगा। ये भी आंसर आ गया। अब तीसरा तरीका ये कहता है कि आप पाँच परसेंट ना निकाल करके पच्चीस सौ रुपये की राशि है, ठीक है, एक साल का ब्याज पाँच है तो दो साल का कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा, तीन साल का होता तो पंद्रह, चार साल का होता तो बीस। भाई एक साल में पाँच परसेंट मिल रहा है, दूसरी साल भी पाँच मिलेगा तो दस परसेंट है, तो पच्चीस सौ का सीधा सीधा दस परसेंट निकाल लीजिए। पच्चीस सौ का सीधा सीधा दस परसेंट, परसेंट का मतलब बटे में सौ, जीरो से जीरो गया, जीरो से जीरो दो सौ पचास आ गया, ये भी आपका आंसर है। तो ऐसे भी दो सौ पचास, ऐसे भी दो सौ पचास, ऐसे भी दो सौ पचास आंसर आया। क्लियर है।
बी ऑप्शन सही हो गया। मैं उम्मीद करूंगा कि सभी तरीके से समझ में आ गया है। प्रश्न को आसान कैसे बनाया जा सकता है वो आप सीखिए, ठीक है, वो सीखिए आप, क्योंकि आसान बनाने से ही समझ में आएगा और कम समय में सॉल्व भी होगा प्रश्न। ठीक है दोस्तों, सभी के समझ में बात आ गई। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, छह हजार रुपये पर छह परसेंट वार्षिक दर से आठ माह का साधारण ब्याज ज्ञात कीजिए। ठीक है, अब बहुत बच्चों को इन प्रश्नों में दिक्कत होती है कि तीन महीने का पूछे, चार महीने का, पाँच महीने का, छः महीने का, सात महीने का, आठ महीने का, महीने में जब दिया जाता है तो बहुत बच्चों को प्रॉब्लम होती है। आज के बाद प्रॉब्लम को ख़त्म कर दीजिए, प्रॉब्लम को बिल्कुल ख़त्म कर दीजिए। ठीक है, चाहे महीने में पूछा जाए चाहे दिन का पूछा जाए, दोनों ही बातें खत्म हो जाएंगे इस प्रश्न में। ठीक है, देखिए साधारण ब्याज का फॉर्मूला आप सभी जानते हैं, सिंपल इंटरेस्ट बराबर अभी बताया था मैंने पिछले क्वेश्चन में, पी आर टी बट्टा सौ, ये फॉर्मूला मैंने आपको बता दिया है। ठीक है, सिंपल इंटरेस्ट निकालना है, साधारण ब्याज हमको निकालना है। प्रिंसिपल हमको दे रखा है छः हज़ार रुपये का, रेट दे रखा है छः परसेंट का, इंटू टाइम दे रखा है आठ महीने का, आठ महीने का। तो महीने को हम वर्ष में कन्वर्ट करेंगे तो एक वर्ष में बारह महीने होते हैं तो बारह से डिवाइड। ठीक है, महीने को वर्ष में कन्वर्ट करने के लिए बारह से डिवाइड करते हैं। और बट्टा पूरा कितना है दोस्तों, फॉर्मूले में सौ है, सौ रख देंगे यहाँ पर। अब देखिए सीधा सीधा दो जीरो से आपका यहाँ दो जीरो कट जाएगा, छः से बारह कट जाएगा दो बार में, और दो से आठ कट जाएगा चार बार में। छः का मल्टीप्लाई चार से होगा तो कितना हो जाएगा, छः चौके चौबीस, और एक ही जीरो बचा हुआ है उसको लगा देंगे दो सौ चालीस। साधारण ब्याज कितना आ गया, दो सौ चालीस आ गया, ये आपका आंसर हो गया। ठीक है, दो सौ चालीस दे रखा है सी ऑप्शन में। अब देखिए याद रखिए, अगर दिन की बात कहें या फिर माह की बात करें, माह की मतलब महीने की, यहां जैसे कि माह में दिया गया है तो माह को वर्ष में कन्वर्ट करने के लिए बारह से डिवाइड करते हैं, आठ महीने को वर्ष में कन्वर्ट करने के लिए बारह से डिवाइड किया। और अगर दिन दिया जाए, जैसे दो सौ छियासठ दिन का ब्याज कितना होगा, पचपन दिन का ब्याज कितना होगा, इस तरीके से, तो दिन को वर्ष में कन्वर्ट करने के लिए तीन सौ पैंसठ से डिवाइड देते हैं। क्लियर है, दोनों ही बातें याद रखिएगा। इन बातों को याद रखेंगे, प्रश्न का आंसर इसी तरीके से निकल के आ जाएगा, जो हमारा फॉर्मूला है इसी तरीके से। क्लियर है ना, सभी को कोई दिक्कत नहीं होगी। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, बत्तीस सौ रुपये पर चार अप्रैल दो हज़ार बारह से सोलह जून दो हज़ार बारह तक का पाँच परसेंट वार्षिक दर पर साधारण ब्याज क्या होगा। कितना अच्छा प्रश्न है। देखिए बत्तीस सौ रुपये चार अप्रैल को दो हज़ार बारह से, अप्रैल की बात है, ठीक है, अप्रैल की बात है। अप्रैल का महीना कितने दिन का होता है दोस्तों, तीस दिन का होता है। ठीक है, और चार अप्रैल को पैसे लिए हैं किसी से भी बत्तीस सौ रुपये, या मान लीजिए चार अप्रैल को बैंक में जमा कर दिए बत्तीस सौ रुपये, ठीक है। उसके बाद हमें ब्याज चाहिए पाँच परसेंट की दर से सोलह तारीख तक का। वर्ष आपका समान है दो हज़ार बारह दो हज़ार बारह, तो चार अप्रैल से लेकर के चार अप्रैल को पैसे हमने मान लीजिए बैंक में जमा कर दिए पाँच परसेंट की दर से, तो सोलह जून तक उस पर कितना ब्याज मिलेगा ये पता ना है। तो देखिए जिस दिन को पैसे आपने जमा किए हैं उस दिन का कोई ब्याज नहीं होता, उससे अगले दिन से ब्याज लगता है। जैसे चार तारीख को आपने पैसे लिए तो पाँच तारीख से आपका ब्याज लगेगा, ठीक है, इस तरीके से। तो अप्रैल के महीने में तीस दिन होते हैं और तीस में से चार दिन हटा दीजिए, क्योंकि चार तारीख को पैसे उधार लिए तो चार दिन का तो कोई ब्याज लगेगा नहीं। तो तीस में से चार गया, बचे छब्बीस दिन, छब्बीस दिन का ब्याज लगेगा। तो किस महीने में लिए हैं? अप्रैल में। अप्रैल के बाद कौन सा महीना आता है? मई का आता है। और मई के बाद कौन सा महीना आता है? जून का आता है, और जून तक का ही पूछ रहा है। तो अप्रैल के महीने में कितने दिन का ब्याज लगेगा? छब्बीस दिन का ब्याज लगेगा। प्लस मई का महीना आएगा, मई का महीना इकतीस दिन का होता है, इकतीस दिन का ब्याज लगेगा पूरा। प्लस कितने तारीख तक पूछ रहा है? जून में सोलह जून तक का पूछ रहा है, तो सोलह जून तक का ब्याज मिलेगा भाई, सोलह जून तक का ब्याज लगेगा। तो यहां से लेके यहां तक कितने दिन का आपको ब्याज मिल रहा है सभी को जोड़ लेंगे आप, ठीक है। छः छः बारह, बारह में एक जोड़ेंगे तेरह का तीन, कैरी का वन, दो और तीन पाँच, पाँच और एक छः और कैरी का वन सात, तिहत्तर दिन का ब्याज पूछ रहा है, इसका मतलब ये हो गया, ठीक है भाई। साधारण ब्याज का फॉर्मूला आपको मालूम है, ठीक है, तो रख दीजिए पी आर टी बट्टा सौ, यही होता है साधारण ब्याज का फॉर्मूला। तो यहां पर मैं लिख देता हूं बराबर प्रिंसिपल बत्तीस सौ रुपये है आपका, रेट पाँच परसेंट है, टाइम है दोस्तों आपका कितने का, तिहत्तर दिन का, तो तिहत्तर लिखेंगे। और दिन को वर्ष में कन्वर्ट करने के लिए मैंने क्या बताया, तीन सौ पैंसठ से डिवाइड करेंगे, और पूरे का बट्टा क्या होता है, फॉर्मूले में सौ होता है, तो सौ लिख लीजिए। अब जीरो से दो जीरो से यहां मैं ये दो जीरो कटा दूंगा सीधा सीधा, ठीक है। और आप देखिए ध्यान से देखिए, तिहत्तर से तीन सौ पैंसठ कितनी बार में कटेगा, पूरा पूरा पांच बार में कटेगा, ठीक है, कट गया। अब पांच से ये पांच कट जाएगा, बचा क्या आपके पास बत्तीस। तो साधारण ब्याज सिंपल इंटरेस्ट कितना आ गया, बत्तीस रुपया आ गया, ये आपका आंसर आ गया। क्लियर, बत्तीस रुपया, पहला ऑप्शन सही हो गया। तो प्रश्न सभी की समझ में उम्मीद कर रहा हूं मैं बहुत अच्छे से आ गया होगा। कोई भी बच्चा इस प्रश्न में अब कोई दिक्कत नहीं होगी, कोई परेशानी नहीं होगी, कोई गलती नहीं करेगा, ठीक है। अब देखेंगे हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, किसी धन का साधारण ब्याज की आठ परसेंट वार्षिक दर से तीन वर्ष का मिश्र धन छः हजार नौ सौ चौवालीस रुपये है, तो मूलधन ज्ञात करें। मूलधन पूछ रहा है दोस्तों, मूलधन, मूलधन का मतलब प्रिंसिपल बताना है आपको। प्रिंसिपल हमारा क्या होगा ये बताना है। देखिए कभी भी प्रश्न में प्रिंसिपल ना दे रखा हो तो आपको बहुत अच्छे से मालूम है, आपने अभी तक सीखा होगा कि जब हमें प्रिंसिपल नहीं दिया जाता तो हम प्रिंसिपल को अपनी तरफ से कितना मान लेते हैं, सौ मान लेते हैं।
ठीक है, अमाउंट आपको दे रखा है, अमाउंट मतलब मिश्र धन कितना दे रखा है आपको, छह हजार नौ सौ चौवालीस रुपये, ये आपका अमाउंट मतलब मिश्र धन दे रखा है। ठीक है, अब देखिए प्रिंसिपल आपने कितना मान लिया, सौ रुपया मान लिया। ब्याज कितनी है एक साल की आठ परसेंट, तो मैं सौ रुपये पर आठ परसेंट ब्याज निकालूंगा, परसेंट का मतलब बटे में सौ, सौ से सौ कट जाएगा, इसका मतलब एक साल का ब्याज हमारा आठ रुपया है। प्रिंसिपल मैंने सौ माना है, सौ का आठ परसेंट निकालूंगा तो एक साल का ब्याज मेरा आठ रुपया। और बात कितने वर्ष की है, तीन वर्ष की है, एक साल का ब्याज आठ, तो तीन साल का ब्याज कितना हो जाएगा, आठ तरीक का चौबीस हो जाएगा। ठीक है, चौबीस हो गया। अब देखिए अमाउंट हमारा कितना है, अमाउंट हमारा छः हज़ार नौ सौ चौवालीस। ठीक है, ये चौबीस क्या है हमारा ब्याज, और मूलधन कितना है मेरा सौ, सौ रुपये मेरा मूलधन था। अब मैं मूलधन में जो ब्याज निकल के आए चौबीस रुपये उसे जोड़ दूंगा तो मूलधन प्लस ब्याज कितना होता है, अमाउंट के बराबर होता है, मिश्रधन होता है। तो ये मिश्रधन हमारा कितना हो जाएगा, सौ में चौबीस जोड़ देंगे एक सौ चौबीस मिश्रधन। अब ये भी मिश्रधन है, ये भी मिश्रधन है, बात आई समझ में, ये भी मिश्रधन है, ये भी मिश्रधन है, तो इस मिश्रधन में इस मिश्रधन से डिवाइड कर देंगे एक सौ चौबीस से। ठीक है, और आपसे क्या पूछ रहा है, मूलधन क्या है, मूलधन का मतलब है सौ परसेंट का मान पूछ रहा है, सौ परसेंट का मतलब मान निकालने के लिए सौ से गुना कर देंगे, आंसर आ जाएगा। देखिए आप कटा लीजिए, चार से मैं इसको कटाऊंगा ये इकतीस बार में कटेगा, और चार से इसे कटाऊंगा चार एकम चार, चार सत्ते अट्ठाईस, एक बचेगा चौदह, चार तिरिक का बारह, एक बचेगा चार, चौदह, दो बचेगा चार, चार, चार से कटा चार छिंग चौबीस, सीधा सीधा कट गया चार छिंग चौबीस। ठीक है, चार से ये भी कटा, चार से ये भी। अब इकतीस से इसको कटाइए, इकतीस से पाँच बार में एक सौ पचपन कटेगा। अब एक सौ तिहत्तर में एक सौ पचपन कट गया, अठारह बचा, अठारह में छः जोड़ेंगे छियासी, तो एक सौ छियासी इकतीस से छः बार में एक सौ छियासी कटेगा, और छप्पन बार कट गया, छप्पन का मल्टीप्लाई सौ से कर दीजिए तो ये हो जाएगा आपका छप्पन सौ रुपये। मूलधन कितना था आपका, छप्पन सौ रुपये मूलधन है। क्लियर है, छप्पन सौ रुपये मूलधन है। बी ऑप्शन हो जाएगा प्रश्न का सही आंसर। क्लियर हुई दोस्तों बात, सभी को प्रश्न बहुत अच्छे से समझ में आ गया, किसी को भी प्रश्न में यहाँ कोई समस्या नहीं होगी। ठीक है, अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, कोई धनराशि साधारण ब्याज पर तीन वर्ष में एक हजार सोलह रुपये, भाई तीन वर्ष में कितनी हो रही है, तीन वर्ष में हो रही है एक हजार सोलह रुपये, तथा सात वर्ष में हो रही है दोस्तों, ये सात वर्ष में तेरह सौ चार रुपये हो रही है, सात वर्ष में हो रही है तेरह सौ चार, कितने वर्ष में, सात वर्ष में हो रही है ये तेरह सौ चार रुपये। ठीक है, तेरह सौ चार रुपये सात वर्ष में हो जाती है, तो वो राशि क्या है। अब देखिए तीन से सात होने में कितना समय लगा? चार वर्ष का, ठीक है। और एक हज़ार सोलह से तेरह सौ चार होने में कितनी राशि बढ़ी दोस्तों? भाई तेरह सौ चार, एक सौ एक हज़ार सोलह से तेरह सौ चार होने में कितनी राशि बढ़ रही है? दो सौ अट्ठासी रुपये बढ़ रहे हैं। तो चार साल में कितने बढ़े हैं? दो सौ अट्ठासी रुपये ब्याज के बढ़े हैं। भाई चार साल में दो सौ अट्ठासी बढ़ पा रहे हैं तो एक साल में कितने बढ़े होंगे? चार से इसमें डिवाइड कर दीजिए, चार से अट्ठाईस, चार दूने का आठ। एक साल में बहत्तर रुपये का ब्याज लग रहा है, एक साल में बहत्तर का, एक साल में बहत्तर हो गया ब्याज। तो तीन साल में राशि हमारी एक हज़ार सोलह हुई है, तो इसका मतलब एक हज़ार सोलह में क्या हो रहा है? तीन साल का ब्याज भी शामिल है। जब एक वर्ष में बहत्तर रुपये ब्याज है तो तीन वर्ष में कितनी होगी? तीन का बहत्तर से मल्टीप्लाई कर दो, तीन दूने का छः, तीन सत्ते इक्कीस, ठीक है। तीन वर्ष का ब्याज दो सौ सोलह है। अब हमारे पास ये क्या है? तीन वर्ष का मिश्रित धन एक हज़ार सोलह रुपये तीन वर्ष में हो गए, जिसमें ब्याज भी शामिल है। तो एक हज़ार सोलह में से मैं ब्याज को घटा दूंगा, ब्याज कितना है? दो सौ सोलह, ब्याज को घटा दूंगा, मिश्रित धन में से ब्याज घटेगा, मूलधन बचेगा, और मूलधन ही पूछ रहा है, राशि पूछ रहा है, तो छः में से छः जाएगा जीरो, एक में से एक जाएगा जीरो, दस में से आठ दो जाएगा तो आठ, आठ सौ रुपये आपके प्रश्न का आंसर है, मूलधन है आठ सौ रुपये। पहला ऑप्शन सही हो गया। ठीक है दोस्तों, बात सभी की समझ में आ गई। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, दो संख्याओं का अनुपात चार अनुपाते पांच है। ये पहली संख्या, ये दूसरी संख्या, चार अनुपाते पांच है। प्रत्येक संख्या में से पच्चीस घटाते हैं तो अनुपात तीन अनुपाते चार हो जाता है, तीन अनुपाते चार हो जाता है। दूसरी संख्या ज्ञात कीजिए। भाई यहां पर बात कही है कि प्रत्येक संख्या में से पच्चीस घटाते हैं तो अनुपात हमारा इतना हो जाता है। देख पहले अनुपात इतना था और पच्चीस घटाने पर इतना हो गया, पहले अनुपात इतना था फिर कितना हो गया इतना, चार से तीन हो गया पच्चीस घटाने पर। अनुपात में कितना घट रहा है? चार से तीन हो रहा है, एक घट रहा है। यहां अनुपात में कितना घट रहा है? पांच से चार हो रहा है, एक घट रहा है। यहां भी एक घट गया, यहां भी एक घट गया। अनुपात में एक घट रहा है लेकिन संख्या में कितना घट रहा है? पच्चीस। तो एक बराबर कितना हो गया? पच्चीस हो गया। ठीक है, पूछ रहा है एक बराबर कितना? पच्चीस। तो आपसे पूछ रहा है यहां पर क्या दूसरी संख्या ज्ञात कीजिए। भाई ये दूसरी संख्या ही तो है हमारी, तो पच्चीस का मल्टीप्लाई मैं पांच से कर दूंगा तो कितना हो जाएगा? एक सौ पच्चीस। दूसरी संख्या हमारी एक सौ पच्चीस है और पहली संख्या हमारी कितनी है? पच्चीस चौके सौ है। ठीक है, दोनों संख्याएं पूछी थी, दोनों संख्याओं का अनुपात हमारा इतना है, संख्याएं पूछी है, संख्याओं का अनुपात दे रखा है, निकाल देंगे आप, आंसर एक सौ पच्चीस सही हो गया। ठीक है, क्लियर है दोस्तों सभी को प्रश्न? मैं उम्मीद करूंगा किसी को कोई समस्या प्रश्न में नहीं होगी, सभी को प्रश्न बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।